कोई व्यक्ति अगर आप से हर तरीके से आपके राज जाने का प्रियास कर रहा है तो समझ जाए कि वे आपका हितेसी तो कते ही नहीं है वे तो बस आपकी सकती, कमजोरी, योगिता या बेकराउन को जानना चाता है ऐसे लोगों से साथदान हो जाएं जो आप से खोद-खोद कर कुछ पूछ रहे हैं नमबर एक घर-परिवार की बाते बहुत से ऐसे लोग भी हैं जो अपने घर-परिवार की सारी बाते अपने मित्र, रिष्टिदार या किसी परचित से सेयर करते रहते हैं ऐसे लोग बाद में पश्टाते हैं इससे घर के सदश्यों में आपसी मन- उटाओ और अब विश्वाश की भावना बढ़ती है घर की बातें घर में ही रखने से जीवन सुख में बनता है नमबर दो घर का रहश बहुत से ऐसे लोग है जो अपने घर में हर किसी की एंट्री कर देते है और घर के कौने कौने से सभी को अबगत करा देते है जो लोग आ देखा है कि बहुत से ऐसे लोग भी आपके घर में घुसकर उसी देखना चाहेंगे जिनसे आपका कोई खास संबंद नहीं है हाला कि जिस घर जिस पर आप विश्वास कर रहे हैं, वोए कितना सही है, यह भी देखना ज़रूरी है नमबर तीर, आपका धन, जो लोग जानना चाते हैं कि आप कितना कमाते हैं, यदि आप धीरे धीरे नहीं बताएंगे, आप सीधे सीधे नहीं बताएंगे, तो ये लोग दूसरे तरीके से पूस्टाच करके अनुमान लगा लेंगे, हाला कि आप अपने धन को जितना हो सके गोपनी रखेंगे, तो आपके लिए ही अच्छा होगा, इसलिए नहीं कि लोग कर्ज मांग लेंगे और फिर लोटाएंगे नहीं, नमबर चार, अपना अपमान, यदि सार्वजनिक रूफ से आपका अपमान किया जा रहा है, तो उसका जमकर प्रतिकार करें, फिर भी व् बहुत से मामले में कभी-कभी मजबूरी वस अपमान जेलना पड़ता है, नमबर पांच, अपनी अयोगिता या कमजोरी, हाला कि बहुत सी जगे या मामले में इसे गोपनी रखा जाता है, गोपनी रखा तक भी सिद्ध हो सकता है, लेकिन बहुत से मामलों में इसे आने लगेंगे नमबर छही मन की बात मन में बहुत सी ऐसी बाते होती है जिनको जग़ जाहिर करने से आप अपने आसपास संकट खड़े कर सकते हैं हो सकता है कि आपके मन में किसी बात को लेकर अवशाद हो क्रोध हो या ग्रढ़ा हो मन में हजारों तरह के विचार उत्पन ह होते हैं लेकिन बुद्धिमान मनुष्य उन्हीं विचारों को व्यक्त करता है जो उसके हित में होते हैं नंबर साथ गुरू मंत्र साधना और तब यदि आपने किसी योगी गुरू से दीख्छा ली है तो उसके द्वारा किया गया गुरू मंत्र गोपनी रखें हाला कि किसी ने आपको कुछ ग्यान दिया या कुछ हुनर सिखाया हूँ नंबर आठ दवा आप यदि किसी भी पिरकार की दवाई खाते हैं तो उसे गोपनी रखें माना जाता है कि दवा का असर भी तब तक रहता है जब तक वे गोपनी है हाला कि कुछ लोग इसे छुपा कर जानना चाते हैं लेकिन यदि कोई आपसे बिना किसी कारण के आयू पूछता है तो उसे कतई ना बताएं लेकिन बरतमान में यह संबब नहीं है लाइसेंश पासपोर्ट या अन किसी कार के लिए फॉर्म भने में इसका खुलासा करना ही होता है लेकिन कभी कभी ऐसे मोके या इस्थान होते हैं जहां आयू बताना जरूरी नहीं होता आजकल अंजान लोग भी पूछ लेते हैं कि किसने वर्ष के हैं आप दन्पुन आपने जो भी दन किया है उसे गुपत रखें गे तो ही उसका लाव मिलेगा मिल सकता है गोपनी दन देपताओं की नजर में रहता है और जिस दन का वखान किया जारा है उसका फल निश्फल हो जाता है अगर आपको मेरी एक अप जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट्स एंड सेयर करना न भूले थैंक यू